HELLO EVERYONE, PJ POINT में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अगरू के बारे में। तो अगरू क्या है, इसका बॉटनिकल नेम क्या होता है, इसका फैमिली क्या है, इसका स्वरूप कैसा होता है और इसके क्या-क्या उपयोग हैं, उसका पूरा डिटेल में बात करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो अगरू क्या है, सबसे पहले इसका बॉटनिकल नेम जानते हैं। तो अगरू का बॉटनिकल नेम होता है एक्विलेरिया अगलोचा। क्या होता है? एक्विलेरिया अगलोचा। दूसरा, इसकी फैमिली क्या होती है, तो फैमिली है थाइमिलेसी। ठीक है, फैमिली क्या है? थाइमिलेसी। इंग्लिश नाम, इसका इंग्लिश नाम भी पूछा जाता है, इसको ईगल वुड भी कहते हैं, ईगल वुड। और मेनली जो है पर्याय, यहाँ पे देखिए पर्याय बहुत सारा दिया हुआ है, लेकिन इसमें से कम से कम तीन चार पर्याय आपको याद रखना है। ठीक है, तो अगरू का पर्याय क्या क्या है? अगरू है, लोह है, कृमिज है, कृमिघ्न है, अनार्यक है, प्रबल और योगराज। तो इसमें से आपको मेनली अगरू, लोह और कृमिज, इन तीन पे फोकस करके याद रखना है। ठीक है, नॉर्मल इसका क्षेत्रीय भाषा में इसको क्या बोला जाता है, तो क्षेत्रीय नाम इसका है अगर। ठीक है, और ये कहाँ पे होता है, किस प्रकार होता है, तो उसका स्वरूप की बात करें तो ये सदा हरित वृक्ष होता है, यानी कि यह हमेशा हरा रहता है। पुराने वृक्षों के अंतःकाष्ठ कीटघन होने से कृष्णवर्णी गंधयुक्त सार निकलता है, यानी कि अंदर जो होते हैं इसके अंदर कीट होते हैं और कीट होने की वजह से इसमें से बहुत गंध आती है। ठीक है, तो इससे आप पहचान करेंगे क्या है, अगरू है। अब इसके पत्र की बात करें तो इसका पत्र जो होता है दो से तीन इंच लंबे होते हैं और भालाकार होते हैं। यहाँ पे यहाँ पे डायग्राम में देख पा रहे होंगे जो अगरू है, तो अगरू में फल भी लगे हुए हैं, लेकिन अभी फल की बात आगे करेंगे। तो पत्र कैसा होता है, दो इंच लंबे और भालाकार होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं इसके पुष्प की। तो पुष्प जो होता है हरिताभ श्वेत होता है, यानी कि थोड़ा-थोड़ा श्वेत भी होगा और हरे कलर का होगा। ठीक है, उसके बाद से फल जो होता है, इसमें फल एक से दो इंच लंबे होते हैं। ठीक है, आप डायग्राम में देखे भी होंगे, फल जो होता है एक से दो इंच लंबा होता है। इसके अलावा जो अगरू की परीक्षा की जाती है कि अगरू सही है कि गलत है, अगरू कैसा है, तो अगरू की परीक्षा करने के लिए अगरू को पानी में डाला जाता है। ठीक है, अगर पानी में डूब जाए तो समझिए अगरू अच्छा है, और दिया सलाई से जलाने पर जल जाए तो उसे उत्तम माना जाता है। इसके अलावा अगरू की जातियाँ, अगरू की मेनली जो जातियाँ हैं जो राज्य निघंटुकार में ने बताया है, वह चार प्रकार की जातियाँ बताया है। इन चारों जातियों को आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। पहला क्या है, कृष्णा गुरु। दूसरा क्या है, काष्ठा गुरु। तीसरा क्या है, दाहा गुरु। और चौथा क्या है, मंगलाय गुरु। ठीक है, और इसमें से चौथा जो होता है मंगल्या गुरु, ये सबसे सर्वश्रेष्ठ माना गया है। अब बात करते हैं इसके रसपंचक की।
तो अगरू का जो रस पंचक होता है उसमें वीर्य बात करें तो वीर्य उष्ण होता है, विपाक कटु होता है, गुरु गुण जो होता है लघु और रुक्ष होता है, रस जो होते हैं कटु और तिक्त होते हैं। ठीक है, इसका कर्म और आमिक प्रयोग की बात करें तो कर्म में आप देखेंगे तो ये कफ और वात शामक होता है, नाड़ी उत्तेजक दीपन पाचन होने से अग्निमंद तथा आम दोष में उपयोगी होता है। तो इसको आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से। हृदय उत्तेजक तथा रक्त विकारों में उपयोगी होता है। उत्तम शीत प्रशमन बल्य रसायन होने से दौर्बल्य में उपयोगी, यानी कि दुर्बलता को दूर करता है। कफ नाशक तथा श्वास हर होने से श्वास काश में उपयोगी होता है। इसका तेल स्तंभक गुण उष्ण दुष्ट व्रण शोधक त्वचा रोग में उपयोगी होता है। और इसका मेन रूप से उपयोग की बात करें तो त्वचा रोग में अगर का लेप करने से त्वचा रोग में लाभदायक होता है। अब बात करते हैं दाह रोग में कैसे उपयोगी होता है। देखिए, दाह रोग जो होता है यानी कि कहीं पे जल गया है आग से या फिर किसी भी चीज़ से अगर आपका हाथ पैर जल गया है तो अगर का चूर्ण शरीर पर लगाने से दाह में लाभ मिलता है। ठीक है, अगर दाह में लाभ और अच्छे से प्राप्त करना है तो आप रासना और अगरू का प्रलेप बना करके लगाएंगे तो शरीर में क्या होगा, ठंडापन महसूस होगा, यानी कि जहाँ पे भी चोट लगा है, जहाँ पे भी दाह हुआ है, वहाँ पे ठंडा महसूस होगा। ठीक है, इसके अलावा ज्वर में स्वेद आना, अगर ज्वर में स्वेद आ नहीं रहा है, क्योंकि आपको पता होगा जो ज्वर होता है उसमें स्वेद नहीं आता, अगर पसीना आ जाए तो ज्वर खत्म हो जाता है। तो अगर स्वेद लाना हो तो उसके लिए आप क्या करते हैं, अगर चंदन और नाग केसर का चूर्ण बनाकर उसको बेर की छाल के पानी में उबाल कर शरीर पर लेप करते हैं, जिससे ज्वर खत्म हो जाता है। इसके अलावा शरीर को सुगंधित करने में भी अगरू का उपयोग किया जाता है, जैसे अगर हो गया, कपूर हो गया, केसर हो गया, लोहबान, नागर मोथा को बराबर मात्रा में लेकर बारीक पीसें, इसे शरीर पर मलने से शरीर सुगंधित हो जाता है। ठीक है, तो यह शरीर को सुगंधित करता है। इसके अलावा कांस की बात करें तो बच्चों में जो कांस होता है उसमें इसका बहुत अच्छा उपयोग होता है। जैसे बच्चों की कांस में अगर और ईश्वर मूल, ईश्वर मूल का मतलब क्या होता है, ईश्वर की जड़ को पीसकर सीने पर लेप करने से लाभ मिलता है। विशिष्ट योग की बात करें तो विशिष्ट योग में अगुरुवादी तेल, उसके बाद से अगरादी धूप, यानी कि इसको पहला वाला आपको इंपॉर्टेंट है, अगुरुवादी तेल के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, दूसरा बात करें प्रयोजांग की, तो इसका प्रयोजांग कौन कौन सा अंग है जो उपयोग होता है, तो कांडसार होता है और तेल। इसका प्रयोजांग क्या होता है, कांडसार और तेल। मात्रा की बात करें तो अगर इसका चूर्ण प्रयोग कर रहे हैं तो एक से तीन ग्राम होगा। तेल की बात करें तो तेल का प्रयोग कर रहे हैं तो दो से चार बूंद होगा। ठीक है, रासायनिक संगठन की बात करें कौन कौन सा केमिकल इसमें पाया जाता है, तो सेस्क्यूटर्पीन नामक एल्कोहल पदार्थ होता है, इसमें ये पाया जाता है। तो सेस्क्यूटर्पीन आपको मुख्य रूप से याद रखना है।
अब अगले वीडियो में बात करेंगे अहिफेन के बारे में। तब तक वीडियो देखते रहिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ पे सभी प्रकार के नोट्स और पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। पीजी के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो पीजी के लिए आप PJ point BAMS application को google play store से डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।